नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ramanujan classes में। LOGARITHM की सीरीज का आज हम पढ़ेंगे लेक्चर नंबर 11। आज हमारा लॉग की थ्योरी पूरी, चाहे वो लॉग हो, चाहे लॉग इनइक्वलिटी हो, चाहे वो EXPONENTIAL INEQUALITY हो, आज हमारा लॉग पूरे बढ़िया तरीके से थ्योरी के मामले में कंप्लीट हो जाएगा। पिछले लेक्चर में हमने लॉग इनइक्वलिटी अच्छे से कंप्लीट कर दिया था। उसके जितने भी मेथड्स है, जितने भी टाइप्स हैं लॉग इनइक्वलिटी के, क्या करना है, कैसे सॉल्व करना है, क्यों क्या कंडीशन है, कौन सी कंडीशन कैसे आई है, उसको मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया था और उनके ऊपर मैंने कुछ एग्जांपल्स भी अच्छे से करा दिए थे। आज क्या करेंगे सर? आज हम करेंगे लास्ट टाइटल EXPONENTIAL INEQUALITY। जैसा हमने पिछले दो या तीन लेक्चर से हम लॉग इनइक्वलिटी पे काम कर रहे हैं, आज हम किस पे काम करेंगे? EXPONENTIAL INEQUALITY। ये भी लॉग इनइक्वलिटी का ही पार्ट है, क्योंकि हमने पहले ही क्लास में बताया था कि लॉग और एक्सपोनेंशियल बिल्कुल भाई बहन है, बिल्कुल लगभग लगभग सेम ही है, ठीक है। तो EXPONENTIAL INEQUALITY स्टार्ट करने से पहले कल की क्लास में जो आपको मैंने समझाया था उससे रिलेटेड एक सवाल लेता हूं, ताकि कल की क्लास का थोड़ा बहुत आपका रिवीजन हो जाए और अच्छे से कंसेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है सर। मैंने काफी ठीक ठाक सवाल लिखा है, ठीक है। तो क्वेश्चन में पहले पढ़ देता हूं पूरी शिद्दत से, पहले इसको आप ट्राई करिए, 10 मिनट दीजिए, 15 मिनट दीजिए, 20 मिनट दीजिए, पर इसको पूरी ईमानदारी से आप ट्राई करिए, उसके बाद आपको हमारा वीडियो सोल्यूशन देखना है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है, हमें पढ़ देते पहले। क्वेश्चन है log 2 times of x square minus ten x plus twenty four, base में है x माइनस थ्री, बेस आपका वेरिएबल है, है ना। इस greater than equals to log x square minus nine, again base में है x माइनस थ्री, ठीक है। तो आपको इसको सॉल्व करके x की वो वाली वैल्यू बताना है जो इस लॉग इनइक्वलिटी को सेटिस्फाई करे, है ना। पूरी ईमानदारी से भिड़ जाइए, पूरी शिद्दत से ट्राई करिए, ठीक है। फिर हम कराते इसका वीडियो सॉल्यूशन, है ना। <coughs> सॉरी, हम्म, चलिए प्लीज आप पूरी ईमानदारी से ट्राई करें ना, हम वीडियो पॉज नहीं कर सकते, ठीक है। तो करते हैं ना स्टार्ट। तो दो लॉग का कल कंपैरिजन मैंने आपको बत-, बता दिया था ना कैसे करना है, ठीक है। तो डायरेक्टली कंपेयर कर सकते हैं, है ना, कब? जब बेस 1 से बड़ा हो, और अगर बेस 0 से 1 हो तो डायरेक्टली कंपेयर नहीं कर सकते हैं। बट यहाँ पर तो बेस ना तो 0 से 1 के बीच में है कहीं, और ना तो 1 से बड़ा है, बेस तो कुछ भी हो सकता है क्योंकि बेस वेरिएबल के फॉर्म में है। तो वेरिएबल को हैंडल करने के लिए आपको मैंने सेपरेटली एक लेक्चर दिया था और वहां पर मैंने आपको समझाया था कि जब भी बेस में वेरिएबल आ जाए तो कैसे करेंगे। तो यहां पर दो केस बना के सॉल्व करेंगे। तो पहला केस क्या लूंगा कि जब बेस X minus three lies between zero to one and second case क्या लूँगा? जब base x minus three is greater than one, है ना? दो केस बनेंगे, ठीक है? जब बेस कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा? ज़ीरो से वन, तो हम कुछ कंपेयर करेंगे इसको, और जब बेस वन से बड़ा होगा तो डायरेक्टली कंपेयर हो जाएगा, है ना? इतना हमने पढ़ लिया था। उसके भी पहले, है ना, ये दो लॉग सेटिस्फाई कब होंगे, है ना? जब ये वाली क्वांटिटी पॉजिटिव होना चाहिए, मतलब two times of x square minus, ये कंडीशन तो लगेगी हमेशा, x square plus twenty four को पॉजिटिव होना चाहिए, है ना? तो टू को उधर उधर भगा दिया, इसके फैक्टर कितने आएँगे? X minus four, x minus six को पॉजिटिव होना चाहिए, है ना? अरे ये इसके फैक्टर है, टू को उधर भेज दिया, तो x square minus ten x plus twenty four के फैक्टर है, है ना? बिल्कुल बहुत ईजी फैक्टर है, चार और छह दस और चार इंटू छह ट्वेंटी फोर, है ना? ठीक है, तो इसको पॉजिटिव किया क्योंकि मैंने आपको बताया था log x to the base something कुछ हो is greater than equals to log y to the base a हो, तो आपको मैंने क्या सिखाया था कि x और y क्या होना चाहिए? पॉजिटिव, तो ये वाली क्वांटिटी पॉजिटिव होना चाहिए। सर ये भी पॉजिटिव होना चाहिए क्या? यस, तो एक्स स्क्वायर माइनस नाइन भी क्या होना चाहिए? पॉजिटिव, तो x plus three x minus three को क्या होना चाहिए? पॉजिटिव, है ना? तो यहाँ से जब इनइक्वलिटी को सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आएगा? माइनस इंफिनिटी से फोर यूनियन सिक्स से इंफिनिटी। ये वेबी कट मेथड से ना, इतना मतलब बत, बहुत कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए। इसका आंसर क्या है? X, x belongs to minus infinity से माइनस थ्री यूनियन थ्री से इंफिनिटी, है ना? ठीक है सर, तो ये इन दोनों के आंसर्स लिख रखे हैं ना। तो ये x तो जो भी आंसर आए इसके बीच में ही लाई करना चाहिए, अगर इसके बीच में लाई नहीं करेगा तो ये वाला बंदा पॉजिटिव नहीं होगा, और ये वाला बंदा पॉजिटिव नहीं होगा तो कहानी खत्म। सेम ये वाला बंदा पॉजिटिव कब होगा? जब ये वाली वैल्यू पुट करोगे, माइनस इंफिनिटी से माइनस थ्री यूनियन थ्री से इंफिनिटी। एक मिनट, हाँ विजिबल है ना, मैं एक बार पढ़ भी देता हूँ ना, यहाँ पर बड़ी दिक्कत है। ठीक है सर, जो इसको पॉजिटिव करने पर जो आंसर आया वो लिखा है माइनस इंफिनिटी से माइनस थ्री यूनियन थ्री से इंफिनिटी, राइट। ठीक है, तो इसका तो हमें ख्याल रखना है, है ना, जो भी फाइनल आंसर आए वहाँ पर हमें फिर इसका इंटरसेक्शन लेना है, है ना। अब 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 क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं ना, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले केस में क्या लिया मैंने, बेस को जीरो से वन के बीच में, है ना। तो x क्या आ जाएगा बताओ यहाँ से, है ना, इंप्लाइज x कितना आ जाएगा, तीन ऐड कर दिया पूरी क्वेश्चन में, तो यहाँ पर तीन ऐड किया तो यहाँ पर तीन, यहाँ पर तीन ऐड किया तो x, और यहाँ पर तीन ऐड किया तो चार, है ना। मतलब x क्या होना चाहिए, तीन से चार, है ना, x क्या होना चाहिए, तीन से चार, ठीक है। तो अगर अब बेस जीरो से वन है तो इनको मैं कंपेयर कर सकता हूं क्या? यस। तो अगर ये जीरो से वन है तो क्या सिखाया तुमने बताओ, two times of x square minus ten x plus twenty four, और इधर कौन लिखा है, एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, इस लेस देन हो जाएगा। क्यों साइन चेंज होगा? क्योंकि अगर बेस जीरो से वन के बीच में लाई करता है तो ग्रेटर है तो क्या हो जाएगा, लेस देन, है ना। अब यहां पर बेस वन से बड़ा है तो डायरेक्टली कंपेयर हो जाएँगे, तो डायरेक्टली कंपेयर होंगे तो क्या आएगा, two times of x square minus ten x plus twenty four इस ग्रेटर देन इक्वल्स टू कितना आएगा? एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, है ना? चलेगा? आई होप समझ में आ रहा होगा। अगर बेस वन से बड़ा है तो x ग्रेटर देन y होता था, और अगर बेस जीरो से वन है तो अगर ग्रेटर है तो क्या हो जाता था? लेस देन। ये हमने पूरी पिक्चर समझ ली थी। तो ध्यान रखिएगा, लॉग इनइक्वलिटी हो चाहे कुछ भी हो, जब जब बेस वेरिएबल में बेस आ जाए तो उसको केस बना के ही ट्रीट करना है, केस वन और केस टू। चलेगा, है ना? ये क्या बवाल लिखा सर आपने? ये लॉग एक्स में एक्स पॉजिटिव होना चाहिए, यहां पर इस लॉग में ये वाला बंदा पॉजिटिव होना चाहिए, उसके ये आंसर से, है ना? चलेगा। हाँ, यहां से तो देखा ही नहीं हमने। जब x माइनस एक्स माइनस तीन वन से बड़ा है तो x कितना आएगा? चार से बड़ा है ना। ये काम की बात है, ठीक है। मतलब जो भी आंसर लेना है चार से बड़े लेना है, ठीक है। चलिए अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा बहुत, है ना, सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो सिंप्लीफाई करने, करने पर कितना मिलेगा देखो ध्यान से, टू एक्स स्क्वायर, टू का अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, ये कितना आएगा? माइनस ट्वेंटी एक्स। मन की आंखों से देखो यहाँ माइनस ट्वेंटी एक्स लिखा है, है ना। अच्छा ये एक्स स्क्वायर इधर भी शिफ्ट कर दिया तो एक्स स्क्वायर बचेगा, है ना। Two into x square, two x square और एक्स स्क्वायर इधर आ गया तो कितना बचेगा? एक्स स्क्वायर, है ना। फिर माइनस कितना आएगा? ट्वेंटी एक्स, है ना। आई होप इतना तो समझ में आ रहा होगा। Two into twenty four, forty eight, और forty eight plus nine, forty eight plus nine कितना आएगा बताओ? फोर्टी एट प्लस नाइन कितना आएगा? फिफ्टी सेवन है ना, फिफ्टी सेवन। तो कितना आएगा? Fifty seven is less than equals to zero, है ना। सेम यहां पर भी यही पूरी रामायण आएगी, सेम आएगी equation, x square minus twenty x plus fifty seven, है ना। बस यहां पर क्या आ जाएगा? ग्रेटर देन जीरो, क्योंकि ये दोनों इधर आएंगे तो यहां ग्रेटर देन का साइन है, ठीक है। पैरेलली सॉल्व करते चल रहे हैं, देख लेते हैं फोर्टी एट प्लस नाइन कितना हो जाएगा? फोर्टी एट, हाँ बिल्कुल सही ना, बिल्कुल कंफर्म कर लेते हैं तो गड़बड़ हो जाता है मामला, ठीक है। अब इसके क्या निकाल लेते हैं? फैक्टर निकाल लेते हैं ना। तो इसके फैक्टर डायरेक्टली नहीं निकलेंगे क्योंकि फिफ्टी सेवन कैसा नंबर है, इसको कुछ टुकड़े नहीं होंगे, ठीक है सर, ये प्राइम नंबर है, ठीक है। तो क्या करेंगे, इसको श्रीधराचार्य से हम वैल्यू निकालेंगे इसकी एक्स की। तो श्रीधराचार्य से इसका आंसर कितना आएगा? एक्स इक्वल्स टू इसके दो फैक्टर क्या आएंगे? Twenty plus minus square root of b square, मतलब कितना? Four hundred minus four into, ये कितना है? फोर इंटू ए तो वन है, इंटू सी कितना है? फिफ्टी सेवन, ठीक है। थोड़ा बहुत इसको डिवाइड बाई कितना आएगा? टू इंटू ए, तो टू इंटू ए तो वन है, तो एक्स बराबर कितना आएगा? Twenty plus minus square root of four hundred minus कितना बचेगा? फोर सेवन से ट्वेंटी एट, एट बचा कैरी टू, ट्वेंटी और टू कितना आएगा? ट्वेंटी टू, ठीक है। डिवाइड बाई कितना आ जाएगा यहां से? टू, है ना, सही है, बिल्कुल सब सही है, ठीक है। अब माइनस कर ले तो थोड़ा बहुत क्या बच रहा है ना, तो फाइनली क्या मिलेगा हमें? एक्स की दो फैक्टर क्या मिलेंगे? Twenty plus minus square root of, है ना। ये सवाल मैंने इसलिए भी लिया है कि इतना गंदा बन जाए तो आपको घबराना नहीं है। बहुत बार क्या करते हैं बच्चे, कैलकुलेशन सॉल्व करते हैं और ये क्वाड्रेटिक उसके बाद कुछ सुंदर सी बनती नहीं, जैसे यहाँ फैक्टर निकल आए, है ना। तो आपको घबराना नहीं, आपको थोड़ा बहुत तो सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो कितना आएगा बताओ यहाँ से, ten minus eight two, नाइन माइनस टू सेवन, ठीक है सर, और three minus two one, one seventy two divide by two, है ना। अब वन सेवेंटी टू को थोड़ा बहुत ब्रेक कर सकते हैं क्या, है ना, वन सेवेंटी टू को ब्रेक कर सकते हैं क्या टू से? यस, टू से कितना आएगा, एट सिक्सटीन, है ना, बच्चा कितना वन, तो टू से कितने सिक्स टाइम्स है ना, एटी सिक्स का डबल वन सेवेंटी टू, फिर टू से किया तो कितना आएगा फोर थ्री, उसके बाद कुछ नहीं आएगा ना, ठीक है सर। तो जो वन सेवेंटी टू लिखा है इसको क्या लिख सकते हैं, two into two into forty three, तो टू इंटू टू तो टू बाहर आ जाएगा, है ना। तो यहाँ से x इक्वल्स टू कितना मिलेगा बताओ, twenty plus minus two times of forty three divide by two, है ना। अब ये टू कॉमन लेके कैंसिल हो जाएगा, तो x कितना बचेगा, ten plus minus square root of forty three, है ना, क्योंकि टू से यहाँ डिवाइड कर दिया टेन और यहाँ टू से टू गया तो ये बचा। हाँ, तो हमें x की दो वैल्यू मिली। अब ये पूरा बवाल मिटा दूं, ten plus minus root forty three, है ना, ठीक है, ये साइड वर्क था। तो इसके दो फैक्टर आए, है ना, एक तो क्या आएगा x ten plus root forty three आया ब्रैकेट में, और एक क्या आएगा x minus ten minus root forty three, ठीक है, is less than equals to zero, है ना। तो अब इनको नंबर लाइन पे बिछा देते हैं, तो एक आंसर कितना आएगा ten plus root forty three, और एक आंसर कितना है ten minus root forty three, है ना, प्लस माइनस प्लस। कैसा आंसर चाहिए, नेगेटिव वाला, तो नेगेटिव वाला चाहिए तो आंसर क्या आएगा ten minus root forty three से ten plus root forty three, है ना। लिख दे इसको डायरेक्ट लिख दे, है ना, बजट कम है भाई, है ना, स्पेस कम है, तो कितना आंसर आएगा बताओ, x belongs to close interval ten minus root forty three से टेन प्लस रूट फोर्टी थ्री, है ना, चलेगा, है ना। हाँ, एक और काम की बात है ना यहाँ पर, ठीक है, क्वेश्चन कंप्लीट हो जाए फिर बताऊंगा, है ना। ये हमारा आंसर आ गया ना इसको सॉल्व करने पर, पर हमें आंसर क्या चाहिए, तीन से चार के बीच में, है ना, तो इसको थोड़ा अप्रोक्सीमेटली देख लेते हैं, इंटरसेक्शन ले लेते हैं, है ना। तो ten plus root forty three तो काफी बड़ा नंबर है, वो कुछ यहां लाई कर रहा होगा, है ना, चार यहां पर लाई कर रहा होगा, और ये अप्रोक्सीमेटली कितना होगा वो देख लेते हैं ना। तो अगर ये छत्तीस होता, थर्टी सिक्स होता तो ये सिक्स होता, और ये अगर थर्टी फोर्टी थ्री है, मतलब अगर फोर्टी नाइन होता तो सेवन होता, तो लगभग लगभग इसको हम सिक्स पॉइंट, अरे अगर फोर्टी नाइन होता तो सेवन होता, पर फोर्टी नाइन नहीं, फोर्टी थ्री कुछ कम है, तो ये लगभग लगभग कितना होगा six point four, six point five मान लो, तो टेन माइनस सिक्स पॉइंट फाइव कितना आ जाएगा, लगभग कुछ ten minus six point five is nothing but three point five, है ना। तो ये लगभग लगभग कितना है, थ्री पॉइंट फाइव है। तो यहाँ पर कौन है फोर, यहाँ पर थ्री है, तो यहाँ पर कौन आएगा थ्री पॉइंट फाइव, मतलब ten minus root forty three lie कर रहा होगा, ठीक है। तो हमें जो भी आंसर लेना हो क्या लेना है, तीन से चार के बीच में, है ना, तीन से चार के बीच में। हमारा आंसर क्या आया, close ten plus minus root forty three से प्लस ये वाला चलेगा। एक और बात का ध्यान रखना कि हमें माइनस इन्फिनिटी से माइनस चार तक के आंसर लेना है, माइनस इन्फिनिटी से माइनस चार और सिक्स से बड़ा ना, सिक्स से सिक्स कुछ यहां पर आ रहा होगा, सिक्स से इन्फिनिटी। और हमें इसका भी ध्यान रखना कि माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री है ना, माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री का यहां आ रहा होगा, यूनियन थ्री से इन्फिनिटी है ना, थ्री से इन्फिनिटी, ठीक है, ये आंसर लेना है सबका इंटरसेक्शन। तो कॉमन आंसर क्या आएगा, इसको अच्छे से जमा के देखेंगे तो ये पहला आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो क्लोज, तो इस वाले केस वन से आंसर क्या आएगा, close ten minus root forty three से, यही आंसर है, ठीक है, टेंशन मत लो। और इसी टाइप से आंसर भी आएगा, और यही सॉल्व करने का तरीका भी है ना, इससे ज्यादा कोई, इससे कोई आसान तरीका नहीं, बस आपको प्रोसीजर करना ही पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि हमें जो भी ये आंसर आया, फाइनल आंसर आया, हमें इसके बाद का ध्यान रखना है कि वो आंसर इस ब्रांच में लाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है, नहीं तो ये मना कर देगा, ठीक है। तो फाइनल कॉमन क्या आएगा, आप जब बना के देखोगे तो सबसे ज्यादा लाइन क्या आएगी, ten minus root forty three से फोर, यहाँ पर क्लोज था तो यहाँ पर क्लोज, और यहाँ पर फोर पे ओपन था तो ओपन, है ना। ये आया हमारा केस वन से आंसर। तो केस वन से जो आंसर आया उसको मैं यहाँ अच्छे से जमा के लिख दूं स्वर्ण अक्षरों में, क्योंकि काफी मेहनत से आया, से फोर। सर इतना करना पड़ेगा? यस, इतना करना पड़ेगा, है ना। चलिए अब इसको देख लेते हैं ना, इसको देख ले, अब किसको देख लेते हैं, केस टू को सॉल्व करके देख लेते हैं। तो इसके तो दो फैक्टर पता ही है, है ना। तो इसका आंसर कितना आएगा, माइनस इन्फिनिटी से ten minus root forty three से, ये बार बार रूट फोर्टी थ्री से close interval union ten plus root forty three से इन्फिनिटी, है ना, ये आ जाएगा, ठीक है। ये इस इनइक्वलिटी का सॉल्यूशन है, क्योंकि इसके दो फैक्टर आएंगे जैसे मैंने यहां पर लिखे थे, है ना। तो फिर क्या आएगा, पॉजिटिव का साइन लेंगे, तो पॉजिटिव का साइन लेंगे तो माइनस इन्फिनिटी से ये यूनियन ये आ जाएगा ना। इतना इनइक्वलिटी में आपको आना चाहिए, क्या, किसके दो फैक्टर आएंगे, x minus a into x minus b, है ना, इस ग्रेटर इक्वल्स टू जीरो। तो ए कौन है ये और बी कौन है ये, है ना। तो पॉजिटिव वाला चाहिए, है ना, यहां पर बी यहां पर ए, प्लस माइनस प्लस। यहां पर नेगेटिव पूछा था तो ए से बी लिया था, मतलब ध्यान से ये लिया था, और यहां पर पॉजिटिव पूछा है तो क्या लेंगे, माइनस इन्फिनिटी से ए मतलब ये यूनियन बी से इन्फिनिटी, है ना। इतना तो इनइक्वलिटी आपको आता होगा। खैर अब सबका क्या लेंगे, इंटरसेक्शन, है ना। चलिए इंटरसेक्शन ले लेते हैं। तो एक आंसर क्या आ रहा है, ten plus root forty three, दूसरा क्या आ रहा है, ten minus root forty three, फिर अगला क्या आ रहा है, यहां पर कौन आएगा, तीन, यहां पर कौन आएगा, चार, है ना, और यहां पर कौन आ रहा है, सिक्स का यहां पर आएगा, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या आया, अच्छा हमें लेना किससे बड़ा आंसर, चार से बड़ा लेना है ना, जो भी आंसर लेना चार से बड़ा लेना है, है ना। हमारा आंसर आया क्या, माइनस इन्फिनिटी से ten minus root three union ten plus root three से इन्फिनिटी। तो अभी तक कॉमन कौन सा है, ये आंसर है टेन प्लस रूट थ्री से इन्फिनिटी। अब इसको भी देख लेते हैं, है ना। ये कंडीशन, ये चार से बड़ा क्यों लिखा, है ना, ये चार से बड़ा क्यों लिखा, क्योंकि हमारा बेस के कारण। अब ये देख ले, माइनस इन्फिनिटी से फोर यूनियन सिक्स से इन्फिनिटी है ना, ये सिक्स। तो अब कॉमन कौन सा है ज्यादा, आज भी यही कॉमन है ना, ten plus root forty three से इन्फिनिटी। ये वाली कंडीशन क्या बोला, माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री, यहाँ का माइनस थ्री आ रहा होगा, यूनियन थ्री से इन्फिनिटी है ना, तो थ्री से इन्फिनिटी है। तो आज भी कॉमन कौन सा है, यही ज्यादा है, तो सब, सब में कॉमन कौन सा, ये वाला आंसर है। तो अगला आंसर क्या आएगा, इस केस से आंसर क्या आएगा, ten plus root forty three से इन्फिनिटी है ना। ये एक बढ़िया सवाल हो गया ना, थोड़ा कैलकुलेटिव हो गया ताकि हमें आइडिया रहे कि हाँ ऐसे सवाल भी आ सकते हैं। तो फाइनल आंसर क्या मिलेगा हमारा, final answer, final answers ten minus root forty three से four union ten plus root forty three से इन्फिनिटी, और यही इसका परफेक्ट आंसर है, ठीक है, यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है इस इनइक्वालिटी का। हमने जानबूझ के कराया ताकि आपको आइडिया रहे कि हाँ कैसे डील करना है, कैसे सॉल्व करना है। मैंने पूरी कोशिश की है, ठीक है सर। थोड़ा बजट कम है तो थोड़ा हमने बोर्ड को बिल्कुल थोड़ा हल्का फुल्का, पर मैंने नीट एंड क्लीन लिखने की कोशिश की, ठीक है। नहीं समझ में आए तो इसको रिपीट करके देखें, फिर रिपीट करके देखिए, है ना। और अगर शुरू से लेक्चर से फॉलो कर रहे हो तो सब समझ में आया होगा, नहीं तो पहले ही लेक्चर में आपका दिमाग खराब, मतलब पहले ही क्वेश्चंस में आपका आज के लेक्चर में दिमाग खराब हो गया, सबने आज ये क्या ले लिया है ना। हर बार मैं सिंपल सिंपल नहीं ले सकता हूं। आज की क्लास में बस थ्योरी खत्म करने के नाम पे थोड़ा सा ईजी करूंगा, कल से हम बिल्कुल बढ़िया बढ़िया आपके सामने परोसेंगे, देखने में अच्छे भी लगेंगे, सॉल्व करने में थोड़े टफ भी होंगे, पर जब हो जाएंगे तो मजा भी आएगा, ठीक है सर। चलेगा मिटा दें, है ना। हाँ, एक और मैं ये काम की बात बोल रहा था कि अगर आपको हमारा काम अच्छा लगे, है ना, तो लाइक शेयर कमेंट तो करना ही है आपको, साथ साथ अगर आपको लगे तो आप हमें इस नंबर पे फाइनेंशियली सपोर्ट भी कर सकते हैं, nine one seven nine nine five nine five one four पे, है ना, nine one seven nine nine five nine five one four. आप हमें फ़ोन पे या गूगल पे कर सकते हैं, ठीक है। और फिर आपको अगर इन दोनों में से कोई आपके पास ऑप्शन नहीं है तो आप हमें मेल कर सकते हैं, हम हमारी अकाउंट डिटेल आपको बता देंगे, ठीक है। ये कोई ज़रूरी नहीं है, ये जो भी आप सपोर्ट करेंगे इसका हम हमारे स्टैंड पे खर्च करेंगे, या हमारा जो मोबाइल डाटा लगता है अभी छः से जी बी, छः से आठ जी बी, या हमें जो भी मार्कर के लिए या जो हमारा कैमरे के लिए, जो भी हमें और क्वालिटी इंप्रूव करने में जो भी हमें ज़रूरत होगी उसी में हम यूज़ करेंगे। मतलब हमारा जो टीचिंग है, यूट्यूब चैनल है, इसी पे हम थोड़ा खर्च करेंगे, है ना। हमारी इच्छा तो बहुत है कि हम स्मार्ट बोर्ड पे पढ़ाएं, है ना, ताकि हमारा लिखने का टाइम बच जाए और अच्छे से हो जाए, बट धीरे धीरे हम खुद से भी हम करेंगे, और अगर आपका सपोर्ट होगा तो उससे भी हम बिल्कुल बहुत जल्दी कर लेंगे, ठीक है सर। ये कोई ज़रूरी नहीं है, ये भी नहीं है कि आप नहीं सपोर्ट करेंगे या कुछ बिल्कुल भी नहीं सपोर्ट करोगे तब भी मैं वीडियो बनाना बंद कर दूंगा, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, बिल्कुल जैसा चल रहा है वैसा चलेगा, और उससे हम ज़्यादा ही अच्छा हमेशा डेली इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे, बट आप कर सकते नहीं, आपकी चॉइस है अगर आपको लगे तो, ठीक है। नंबर एक बार और बोल दूं, nine one seven nine nine five nine five one four, है ना।
हाँ खैर ये तो हो गया, है ना, हमें जरूरत है भाई, है ना, इसलिए मजबूरी में लिखना पड़ रहा है ना, ठीक है, हमारी कोई जॉब तो है नहीं अभी। अब आते हम हेडिंग लगाइए एक्सपोनेंशियल इनइक्वालिटी, है ना, ये इस क्वेश्चन के बाद नहीं बोलना था क्योंकि क्वेश्चन शायद गड़बड़ हो गया होगा, पर हमने पूरा प्रयास किया। अगर आप शुरू से फॉलो कर रहे हैं ना, ये क्वेश्चन आपको पक्का समझ में आया होगा, कोई दिक्कत नहीं। जस्ट केस बनाए और कैलकुलेशन करी, ten minus root forty three, बस कैलकुलेशन के कारण थोड़ा दुखी हुए होंगे, बाकी कंसेप्ट आपको क्लियर ही होंगे, ठीक है। क्यों मैंने इंटरसेक्शन लिया, क्यों मैंने इंटरसेक्शन लिया, क्योंकि सारी कंडीशन एक साथ सेटिस्फाई करना चाहिए, है ना, इसलिए हमने इंटरसेक्शन लिया, ठीक है। आप कॉपी में जमा के लिए आपको सब समझ में आ जाएगा। चलिए लगाइए हेडिंग एक्सपोनेंशियली इनइक्वलिटी, क्या लगाएँगे हेडिंग, एक्सपोनेंशियल इनइक्वलिटी, है ना, लगा लिया आपने हेडिंग, है ना, एक्सपोनेंशियल इनइक्वलिटी, ठीक है। अभी तक हम लॉग इनइक्वलिटी के ऊपर बात कर रहे थे, किस पे बात कर रहे थे, लॉग इनइक्वलिटी ना। हमने ऐसे इस, ऐसा पढ़ा है कि log x to the base a is greater than कुछ y हो तो उसको कैसे डील करना है। फिर हमने ऐसा देखा कि log x to the base a is greater than log y to the base a आ जाए तो इसको कैसे डील करना है। फिर हमने कुछ हद तक ऐसा भी देखा कि log x plus one to the base z is greater than कुछ y आ जाए, मतलब ये जो वेरिएबल आ जाए, बेस कैसे आ जाए, वेरिएबल आ जाए, तो उसको कैसे डील करना है, इस पे हमने ठीक ठाक काम कर लिया पिछले तीन से चार लेक्चर्स में, है ना, है ना। इसमें भी अगर बेस वेरिएबल आ जाए, जैसे इस टाइप का, दोनों साइड बेस वेरिएबल आ जाए, जैसे अभी जस्ट आज की क्लास का पहला एग्जांपल कि दोनों साइड बेस वेरिएबल था, तो उसको कैसे करना है, कुछ हद तक हमने समझने की कोशिश की है। आज क्या करेंगे, आज हम ऐसा करेंगे कि जैसे एक्सपोनेंशियल ए की power x is greater than one आ जाए, टू आ जाए, थ्री आ जाए, या ए की power x is greater than a की पावर वाई आ जाए, जैसे यहां पर दोनों लॉग थे पर यहां पर दोनों एक्सपोनेंशियल आ जाए और दोनों एक्सपोनेंशियल के बीच में क्या आ जाए, इनइक्वलिटी का साइन, तो उसको कैसे सॉल्व करना है वो आज हम आज, आज की क्लास में समझेंगे, है ना। इसमें भी अगर बेस वेरिएबल आ जाए कि मॉड एक्स की, जैसे एक्स की पावर कुछ y is greater than x की पावर z आ जाए तो क्या आंसर आएगा, इस पे आज हम चर्चा करेंगे। मतलब हम एक्सपोनेंशियल होगा, एक्सपोनेंशियल होगा, एक्सपोनेंशियल होगा और बीच में किसका साइन होगा, इनइक्वलिटी का साइन होगा, मतलब उसको हम क्या बोलेंगे, एक्सपोनेंशियल इनइक्वलिटी। तो उसको कैसे सॉल्व किया जाता है अब हम वो पढ़ने जा रहे हैं, है ना। आपकी खोपड़ी में क्लियर है मैं क्या पढ़ने जा रहा हूं, क्या पढ़ाने जा रहा हूं? सर आपने जो भी क्वेश्चंस कराया ये ठीक है, आप पढ़ा दोगे, एक्सपोनेंशियल इनइक्वलिटी आपने बोला है तो हम भी मान लेते हैं, बट सर अभी आपने जो मतलब जो पहला क्वेश्चन क्लास की करा लिया ना, क्लास में जो आज की क्लास का जो फर्स्ट क्वेश्चन था उसने तो दिमाग की दही करके रख दी सर, है ना। क्या कराया सर आपने, है ना, ये डेमो था, है ना। कल से देखो, है ना, धुआं धुआं कर देंगे, धुआं धुआं।
ठीक है, हमने बेसिक काम कर लिया भाई, इक्का दुक्का सवाल, वो भी बहुत इजी था, जस्ट कैलकुलेशन थी, कोई इतना हवा सवाल नहीं था, ठीक है। हाँ, तो अब हम क्या करेंगे, exponential inequality ना, एक छोटी सी पहले थ्योरी बता दूं, फिर इसको क्वेश्चन से ज्यादा समझाऊँगा, ठीक है। तो जैसे पहला ऐसा आ जाए, है ना, पहला नोट कि a की power x is greater than a की पावर y आ जाए, है ना। जैसे ऐसा होता था कि a की power x is equals to a की पावर y, तो ये कब बराबर होंगे, जब x और y बराबर होंगे। जैसे 2 की power x is equals to 2 की पावर y, तो दोनों कब नंबर बराबर होंगे, ये कब कब होगा, जब ऊपर वाले आपस में बराबर हो जाएँगे तो आंसर सेम आ जाएगा। जैसे x y x equals to y equals to two हो जाएगा, तो 2 की पावर 2 बराबर 2 की पावर 2, 4 बराबर 4 होगा, है ना, है ना, ठीक है सर। हाँ, तो इक्वलिटी में कोई दिक्कत नहीं है, इक्वलिटी में कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर a की power x is greater than a की पावर y आ जाए तो क्या x ग्रेटर देन y होगा या x लेस देन y होगा, इन दोनों में से क्या होगा? अगर ये होगा तो ये क्यों होगा और ये नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा, इसका रीजन कि जब a की power x greater than a की पावर y आ जाए तो क्या डायरेक्टली कंपेयर होंगे या कैसे कंपेयर होगा, इस पे हम थोड़ा बहुत चर्चा करेंगे, ठीक है। यही हमारी क्या कहलाएगी, exponential inequality, क्योंकि एक्सपोनेंशियल है और इनइक्वलिटी का साइन है, इसलिए इसको मार्केट में exponential inequality बोला जाता है, ठीक है। क्वेश्चन से भी और क्लियर हो जाएगा, है ना। उसके पहले एक और काम की बात कि जब हमने आपको एक्सपोनेंशियल पढ़ाया था y इक्वल्स टू a की पावर x पढ़ाया था ना, शुरू की क्लास में यही पढ़ाया था, यहीं से स्टार्ट किया था, है ना। A की पावर x में हमने बताया था कि जो a होता है वो पॉजिटिव होता है और a वन नहीं होता है, है ना। मतलब जो a होता है वो पॉजिटिव होता है और क्या नहीं होता है, वन नहीं होता है। मतलब a क्या होता है, जीरो से तो बड़ा होता है पर वन नहीं होता। मतलब a क्या होता है, जीरो से वन, या a क्या होता है, वन से बड़ा, है ना। यहां पर जो एक्सपोनेंशियल में जो a लिखा है वो लॉग का बेस है। अरे जो एक्सपोनेंशियल में जो a लिखा है वो लॉग के टर्म्स में क्या कहलाता है, उसका बेस कहलाता है, है ना। क्योंकि a की पावर x में ये एक्सपोनेंट है और ये बेस है, या y एक्सपोनेंट है और ये बेस है, है ना। ये हमें पता है कि a क्या होता है, पॉजिटिव होता है और वन नहीं होता है। तो उसको लिखने के दो तरीके हैं कि a जीरो से वन और a वन से बड़ा, ये हमने बता दिया था किसमें, एक्सपोनेंशियल जब पढ़ाया था तब, है ना। तो अब हमारा क्वेश्चन ये उठता है कि a की power x is greater than a की पावर y में, जैसा मैंने आपको अभी बताया कि x ग्रेटर देन y होगा कि x लेस देन y होगा। मैं पढ़ा क्या रहा हूं, मैं अकेला पढ़ रहा हूं? नहीं, समझ में आ रहा कि ना आ रहा है, है ना। थोड़ा कमेंट करके बोला करो कि यस सर समझ में आया सर, बिल्कुल समझ में आया सर, कोई दिक्कत नहीं है सर। नहीं समझ में आया तो नहीं समझ में आया बोल दिया करो, पर बोला करो भाई। अकेले पता है ना आगे सामने कोई नहीं भाई, है ना। अकेले पिछले लॉकडाउन जब से लगा है पिछले पांच महीने से पागल हो चुका हूं, ठीक है।
बहुत दिक्कत होती है, मतलब अकेले सामने कोई बिना रिस्पॉन्स के अकेले पागल जैसे पढ़ाना ना, मतलब सैल्यूट है जो भी यूट्यूब पे पढ़ा रहा है ना भाई, उसको सैल्यूट है, मतलब बड़ा बंदे बड़ा पेशेंस है ना भाई, मतलब ठीक है। जो भी ऑनलाइन पढ़ा रहा है, कोई कोई भी बंदा पढ़ा रहा है, पर बहुत बहुत दिक्कत होती है भाई, है ना, बहुत दिक्कत। जब हमने ये काम किया ना तब हमें थोड़ी ज़्यादा वैल्यू बन गई सामने वालों के ऊपर, है ना, ठीक है, इज्जत करने लग गए हम थोड़ी, क्योंकि अकेले चिल्लाना बहुत दिक्कत है भाई, ठीक है। हाँ, तो क्या आ रहे थे हम कि ए की power x is greater than a की पावर वाई का आंसर क्या होगा, इसमें हमारा इंटरेस्ट है, ठीक है। तो क्या ये x ग्रेटर देन y होगा या x लेस देन y होगा, इस पे हम चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। एक मिनट, हाँ बिल्कुल विजिबल है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो इसको हम थोड़ा बहुत ग्राफिकली समझने, वही ग्राफ से ही बताएँगे इसको कि y इक्वल्स टू ए की पावर x का मैंने थोड़ा ग्राफ बनाया, और जब ग्राफ बनाया मैंने, जब a वन से बड़ा है ना, a वन से बड़ा है, ठीक है, तो हमें पता है कि a वन से बड़ा होता तो ग्राफ कुछ इस तरीके से बनता है ना, इंक्रीजिंग बनता है, ये हमने बात कर ली है ना पहले कहीं ना कहीं, ठीक है। तो मान लो एक्स एक्सिस पर दो पॉइंट पॉइंट है एक्स वन और एक पॉइंट कौन सा एक्स टू, है ना, सिंपल सा प्रूफ है। तो जब एक्स वन रखा तो y की वैल्यू क्या आई, ए की पावर एक्स वन, है ना। जब एक्स टू रखा तो y की वैल्यू क्या आएगी, ए की पावर एक्स टू, है ना, ठीक है। तो क्लियरली दिख रहा है कि ये ऊँचा है और ये नीचा है, मतलब कौन बड़ा है, ए की power x two is greater than a की पावर एक्स वन, ग्राफिकली, है ना, ए की power x two is greater than a की पावर एक्स वन, है ना। और यहाँ से भी दिख रहा है कि राइट हैंड साइड में तो ये बड़ा नंबर है, ये छोटा नंबर है, और कौन है, x two is greater than कौन है, एक्स वन। अरे ये नंबर इससे बड़ा है ना, क्लियरली दिख रहा है ना, हाइट वाइज भी ये नंबर इस, ये वाला क्वांटिटी इससे बड़ा है, और एक्स एक्सिस पे भी देख सकते हैं कि वन टू थ्री ऐसे नंबर होते हैं, तो राइट हैंड साइड वाला, राइट हैंड साइड वाला नंबर इससे हमेशा बड़ा होता है, तो एक्स टू किससे बड़ा है, एक्स वन से। तो अगर ए की power something is greater than a की पावर समथिंग आ जाए तो x two is greater than x one, मतलब डायरेक्टली कंपेयर हो सकता है, पर कब, जब बेस कैसा हो, वन से बड़ा। रट्टा ही मार के रख लो, यही तो पूरे पूरे लॉग इनइक्वालिटी में मैंने यही तो सिखाया है कि जब बेस जीरो से वन हो तो पलट जाएगा साइन, और अगर बेस जीरो से वन नहीं है तो साइन नहीं पलटेगा। तो क्या होगा बताओ इसका आंसर, ये डायरेक्टली एक एक्स ग्रेटर देन वाई होगा, यस, पर कंडीशन है कि ए को क्या होना चाहिए, वन से बड़ा। उसका प्रूफ ये है आपके सामने, क्योंकि ग्राफ किसके लिए है, जब ए वन से बड़ा है, है ना। तो देखो बड़ी वैल्यू पर बड़ा आंसर, छोटी वैल्यू पर छोटा आंसर, छोटी वैल्यू पर छोटा आंसर, बड़ी वैल्यू पर बड़ा आंसर, है ना। तो ए की पावर एक्स टू ए की पावर एक्स वन से बड़ा है, और यहाँ से दिख रहा है कि एक्स टू किससे बड़ा है, एक्स वन से, मतलब डायरेक्टली कंपेयर हो जाएँगे कब, जब बेस वन से बड़ा है। ये पहला वाला हो गया, चलेगा।
अब अगर बेस जीरो से वन है तो क्या होगा सर? अरे ये तो क्या किसी बात कर दी। तो अगर बेस जीरो से वन है तो क्या आएगा answer? X is less than y आ जाएगा, है ना। ये कब आंसर? जब बेस वन से बड़ा हो रहा है, जो जीरो से वन है तो ग्रेटर देन था तो क्या आंसर आ जाएगा? लेस देन आ जाएगा। इसका प्रूफ बताएं क्या? क्या बताएं, ये सेम ही है बिल्कुल, है ना। तो बना लो ग्राफ एक, पीछे पेज पलटा अगर नोट किया अच्छे से, हम वही चिल्लाते चिल्लाते बोलते भाई कि आपको सब कुछ अच्छे से नोट करते चलना है, है ना। तो अब किसका ग्राफ बना लिया? ए की पावर एक्स का, जब बेस जीरो से वन हो तो ऐसा ग्राफ बनेगा, ठीक है। तो यहां पर कौन है? एक्स वन, और यहां पर कौन है? एक्स टू, है ना। तो ये वाली वैल्यू क्या आएगी? एक्स वन रख दिए यहां पर, तो ए की पावर एक्स वन, और ये वाली वैल्यू क्या आएगी? ए की पावर एक्स टू। यहां से क्लियरली ये ऊपर है और ये नीचे है, तो ये वाली वैल्यू क्या है? बड़ी है, मतलब ए की पावर एक्स वन इससे ग्रेटर देन ए की पावर एक्स टू, है ना। अरे ये वाली वैल्यू बड़ी है और ये वाली वैल्यू छोटी है, बट यहां पर एक्स में एक्स टू बड़ा है और एक्स वन छोटा है, है ना। मतलब x one is less than x two है, एक्स वन छोटा है और एक्स टू बड़ा है, वही लिखा है ना, x one is less than x two. तो क्लियरली दिख रहा है कि जब बेस जीरो से वन है, आपका बेस के साथ जीरो से वन है, तो ग्रेटर देन था तो क्या साइन हो गया? लेस देन हो गया, तो x one is less than x two हो गया। पर क्वेश्चन क्या था? ए की power x two is greater than a की पावर, ए की power x one is greater than x की, ए की पावर एक्स टू, पर आंसर क्या है? X one less than x two, मतलब साइन फ्लिप हो गया, पलट गया। क्यों? क्योंकि बेस क्या था? जीरो से वन था, क्योंकि डिक्रीजिंग है, कम वैल्यू पर ज्यादा और ज्यादा वैल्यू पर कम आंसर देगा, ठीक है। तो ये होता हमारा लॉग इनइक्वलिटी का थ्योरी, है ना, बस यही है। क्या थ्योरी है? तो पूरे लॉग इनइक्वलिटी में या exponential inequality में एक ही बातें समझ में आई हमें। क्या बात समझ में आई? कि अगर बेस जीरो से वन है तो साइन पलट जाएगा और बेस वन से बड़ा है तो साइन नहीं पलटेगा, चलेगा। अब मैं यहां पर छापता हूं क्वेश्चंस, कुछ तीन चार क्वेश्चन लिखता हूं, उनको बड़े इत्मीनान से करता हूं, अच्छे से सॉल्व करता हूं और हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा। क्या? Exponential inequality, चलेगा। चलिए यहां पर मैंने कुछ पांच छह सवाल लिख रखे हैं, है ना, इनसे हमारा exponential inequality अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है सर। बहुत बेसिक बेसिक प्रॉब्लम है, इसके बाद हम कल और अच्छे प्रॉब्लम भी करेंगे, ठीक है। तो पहले बेसिक प्रॉब्लम समझ लेते हैं, है ना, exponential inequality के ऊपर। थ्योरी मैंने ज्यादा नहीं बताई है exponential inequality के, है ना, क्वेश्चंस के थ्रू आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, है ना, थ्योरी उतनी ही है, ठीक है। तो फर्स्ट सेकंड क्वेश्चन से देखते हैं ना, ये वाला सेकंड क्वेश्चन देखते हैं ना, इसका सॉल्यूशन कर रहे हैं। तो पहले आप खुद से भी ट्राई कर सकते हैं ना इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन क्या आपका two to the power three minus two x is greater than one है ना, तो आपको एक्स की वैल्यू बताना है, मतलब एक्स की ऐसी वैल्यू बताना है कि इसका आंसर हमेशा वन से बड़ा है ना, इसका जो आंसर है वन से बड़ा है, है ना। पहले आप पूरी शिद्दत से वीडियो पॉज करके ट्राई करिए, है ना।
है ना। या अगर ऐसा लगता हो कि नहीं हमें डर लग रहा है तो एक बार थोड़ा पेन चला के देखिए, है ना, वीडियो पोस्ट कर दो, अभी अभी कर दो, है ना, क्योंकि अब मैं सॉल्यूशन कर रहा हूं, है ना। शुरू के एक दो सवाल समझिए, फिर आपको मन से करना हो रहा है ना। जैसे ये नहीं बने तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मैंने अभी क्वेश्चन कुछ कराया ही नहीं ना, तो एक दो एग्जांपल्स करा दूंगा, फिर आपको और मन से ट्राई करना है, ठीक है। चलिए करें इस क्वेश्चन को, है ना। तो two to the power three minus six x is greater than two to the power zero लिख सकता हूं क्या इसको, है ना। सर इसको टू की पावर जीरो क्यों लिखा, क्योंकि सामने टू है तो बढ़िया रहेगा सॉल्व करने में, है ना। बस अब तो हो गया, है ना। तो अभी हमने क्या बताया कि जब बेस वन से बड़ा है, बेस कितना टू है, वन से बड़ा है, तो डायरेक्टली कंपेयर किया जा सकता है, मतलब एक्स और वाई को, मतलब क्या आंसर आएगा six minus three x is greater than zero, है ना। तो थ्री इज ग्रेटर देन कितना आ गया सिक्स एक्स, तो three by six is greater than कितना आ गया एक्स, तो one by two is greater than x, मतलब क्या आंसर आएगा finally x is less than one by two, है ना। इसको लिखने का यही तरीका है, मतलब माइनस इन्फिनिटी से वन बाई टू, यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। मतलब जब जब आप वन बाई टू से छोटी वैल्यू रखोगे इसके अंदर, इसका आंसर हमेशा वन से बड़ा आएगा, है ना। चलेगा, काफी गरीब सवाल था ना, काफी गरीब सवाल था, कोई इतना भारी सवाल नहीं था। मिटा दें, ये तो हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब फर्स्ट को थोड़ा एक बार पढ़ लेते हैं ना, फर्स्ट आप थोड़ा ट्राई कर सकते हो, है ना। फर्स्ट क्वेश्चन है one by three to the power root of x plus two is greater than three की पावर माइनस एक्स, है ना। चलिए पूरी शिद्दत से ट्राई करिए इसको, फर्स्ट क्वेश्चन को, है ना। थोड़ा बहुत पेन चलाओ भाई, ऐसा नहीं कि मेरा वेट करो मैं सॉल्व करूंगा, नहीं नहीं गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। वही तो बोल रहे हैं ना, वो वो टाइमर वाला सिस्टम नहीं ना तो सही होता है, है ना। हम्म, चलिए करें इसको। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा ना इसको। यहां पर वन बाई थ्री, यहां पर थ्री है, तो हम सबसे पहले कोशिश करेंगे कि बेस सेम बनाएंगे ना, बेस सेम बनाएंगे। तो इसको क्या लिख दिया, थ्री की पावर माइनस वन, है ना। रूट ऑफ कितना लिखा है, एक्स प्लस टू लिखा है, इससे ग्रेटर देन कितना लिखा है, थ्री की पावर माइनस एक्स, है ना। तो कितना आएगा बताओ यहां से, बोलो, हेलो, थ्री की power minus times of root of x plus two is greater than three की पावर माइनस एक्स, है ना। बेस किससे बड़ा है, वन से बड़ा है, तो क्या कर देंगे बताओ, क्या कर देंगे बताओ, दोनों साइड सीधे सीधे कंपेयर कर देंगे, तो minus times of x plus two is greater than minus x, greater है तो ग्रेटर रहेगा, साइन चेंज नहीं होगा, दोनों साइड माइनस का मल्टीप्लाई कर दिया, तो root of x plus two is greater less than x, है ना, ठीक है। अब स्क्वायर रूट इनइक्वलिटी मैंने आपको पढ़ाया था, इनइक्वलिटी का लास्ट लेक्चर यही था कि जब स्क्वायर रूट आ जाए और स्क्वायर रूट आ जाए और एक्स आ जाए तो उसको कैसे डील करना है, उस पर हमने, हमने काम किया था। ये कौन सा लेक्चर था, इनइक्वलिटी का लास्ट वाला लेक्चर है ना, ठीक है।
तो हमें क्या पता है कि ये वाला नंबर हमेशा कैसा होता है, स्क्वायर रूट के बाहर जो भी आंसर आता है, स्क्वायर रूट के बाहर जो भी आंसर आता है वो कैसा आंसर होता है, पॉजिटिव होता है या जीरो होता है, ठीक है। तो अब दोनों साइड हम क्या कर देंगे, स्क्वायरिंग कर देंगे, है ना। स्क्वायर, स्क्वायर रूट इनइक्वालिटी कैसे सॉल्व करते हैं, हमने वहां पर अच्छे से पढ़ा था ना। तो x plus two is less than x को सॉल्व करना है, ठीक है। तो अभी डायरेक्ट स्क्वायरिंग नहीं कर सकता हूं क्योंकि ये तो पॉजिटिव है पर इसके बारे में गारंटी नहीं है। तो मैंने केस वन क्या लिया कि x कैसा है, पॉजिटिव है। तो अगर x पॉजिटिव है तो सीधे ये भी पॉजिटिव बोल दिया, और ये तो हमेशा पॉजिटिव होता ही है, बाहर आंसर जो भी आएगा, तो दोनों साइड स्क्वायरिंग कर सकते हैं। तो x plus two is less than x हो गया, है ना, सॉरी एक्स स्क्वायर हो गया, क्योंकि यहाँ स्क्वायरिंग किया तो ये गायब हो गया और यहाँ पर एक्स स्क्वायर हो गया, इसको इधर भगाया तो zero is less than x square minus x is less than two, है ना। इसके फैक्टर कितने आएंगे, x minus two x plus one is greater than zero. तो क्या आंसर मिलेगा हमें, कौन सा चाहिए, पॉजिटिव वाला चाहिए, तो माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन यूनियन टू से इन्फिनिटी, है ना, इनइक्वलिटी से, है ना। पर हमने x को कैसा लिया था, पॉजिटिव लिया था, तो ये वाला आंसर गलत हो जाएगा, तो आंसर क्या आएगा, केवल टू से इन्फिनिटी, है ना, क्योंकि हमारा जो x था वो कैसा था, पॉजिटिव था, तो नेगेटिव आंसर नहीं आ सकता, तो केवल क्या आएगा, टू से बड़ा। या अगर मैं इसे आपको बना के बताऊं तो ऐसे देख लो, है ना, माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन, टू से इन्फिनिटी, है ना, पर हमें आंसर कैसा चाहिए, पॉजिटिव वाला, तो ये आंसर आएगा, है ना, तो ये टू से इन्फिनिटी, ठीक है, ये केस वन है ना। अब हमने क्या लिया, केस टू, जब x को कैसा लिया, नेगेटिव, तो x को अगर नेगेटिव लिया तो ये कैसा नंबर है, नेगेटिव नंबर है, और ये नंबर कैसा है, पॉजिटिव नंबर है। तो नेगेटिव नंबर, x को अगर नेगेटिव लिया तो ये नेगेटिव नंबर है, इस लेस देन, ये नंबर कैसा है, स्क्वायर रूट के बाहर हमेशा कैसा होता है, पॉजिटिव होता है, है ना। तो पॉजिटिव नंबर कभी लेस देन है नेगेटिव नंबर, ऐसा हो सकता है क्या, नहीं हो सकता है, तो x नेगेटिव तो हो नहीं सकता है, तो केवल यही केस आएगा, तो आपका आंसर यही होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, टू से इन्फिनिटी, बोलो, है ना। और ये कंडीशन भी लगती है कि स्क्वायर रूट के बाहर वाला, अंदर वाला नंबर हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, है ना। तो x क्या जो भी आंसर आएगा माइनस टू से बड़ा होना चाहिए, तो माइनस टू से बड़ा है, है ना। एक और लिख दो माइनस टू, माइनस टू से बड़ा, तो ये टू से इन्फिनिटी आंसर आ रहा है, है ना। ये मैंने आपको स्क्वायर रूट इनइक्वलिटी में पढ़ाया था। डिस्क्रिप्शन में इनइक्वलिटी की प्लेलिस्ट में जाए, पूरा एक लेक्चर इसी पे खपाया था कि इस टाइप की क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है, है ना। तो अभी ये हमारा क्वेश्चन नहीं है कि ये क्या कर दिया, कैसे केस बना दिया, है ना, क्योंकि मैं आशा कर रहा हूं कि आप इनइक्वलिटी, मॉड सब कुछ पढ़ के बैठे हैं, और अभी भी नहीं किया तो कर लेना, क्योंकि कल से जो क्वेश्चंस करूंगा उसमें बीच-बीच में मॉड भी आएंगे, है ना, तो मेरे क्वेश्चन की क्वालिटी और बढ़ जाएगी, है ना, क्योंकि mod, inequality, log, log inequality सब थोड़ा मिक्स होने लग जाएगा। चलेगा, है ना। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर कौन सा कर लेते हैं, ठीक है, सिक्स वाला क्वेश्चन कर लेते हैं। सिक्स वाला क्वेश्चन है 0.5 to the power two x minus three upon x minus two is greater than five, है ना। क्वेश्चन का है सिक्स वाला, 0.5 to the power two x minus three upon x minus two is greater than five, है ना। करिए इसको ट्राई, है ना, मैं लाइट का वेट कर लेता हूं।
हाँ सर, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स डिस्कस करते हैं ना। आई होप आपने क्वेश्चन नंबर सिक्स ट्राई कर लिया होगा ना, ट्राई कर लिया होगा, ठीक है। तो बहुत आसान सवाल है ना, हम इसको पूरा सॉल्व नहीं करेंगे, जस्ट आपको हल्की सी हिंट दे रहे हैं। ये 0.2 लिखा है ना, 0.2 मतलब वन बाई फाइव लिखा है, है ना। Ten by ten, sorry two by ten, अरे पॉइंट हटेगा तो two by ten, two by ten is one by five, है ना। मतलब ये क्या लिखा, फाइव की पावर माइनस वन, ठीक है। फाइव की power minus one into two x minus three upon x minus two is greater than five की पावर वन, है ना। बस अब अंदर माइनस का मल्टीप्लाई कर दिया, है ना। तो फाइव की पावर माइनस टाइम्स ऑफ कितना आएगा बताओ, two x minus three upon x minus two is greater than five की पावर वन, है ना। बेस कैसा है बताओ, बेस कैसा है, वन से बड़ा, तो वन से बड़ा हो तो क्या डायरेक्टली कंपेयर हो जाएगा, तो डायरेक्टली कंपेयर होगा तो minus of two x minus three upon x minus two is greater than, यहाँ पर फाइव की कितनी पावर है, वन, है ना। बस अब तो सिंपल से इनइक्वलिटी बची, तो माइनस का इधर मल्टीप्लाई कर दिया, तो minus two x plus three upon x minus two, one को इधर शिफ्ट किया तो माइनस वन, है ना, ठीक है। थोड़ा बहुत एलसीएम ले लेते, क्या आ रहा है देखो, तो x minus two LCM, one का अंदर मल्टीप्लाई किया तो minus two x plus three minus x plus two, है ना, इस ग्रेटर देन जीरो, क्योंकि माइनस वन का दोनों मल्टीप्लाई होगा तो minus one into x minus x minus minus plus two, ठीक है। तो फाइनली कितना मिलेगा बताओ, minus three x three plus two five upon x minus two is greater than zero, minus का अंदर मल्टीप्लाई कर दिया तो three x minus five upon x minus two is less than zero, sign change हो जाएगा क्योंकि दोनों साइड माइनस का मल्टीप्लाई किया, तो एक कितना आएगा टू और एक कितना आएगा फाइव बाई थ्री, है ना, ठीक है। तो कौन सा आंसर आएगा, प्लस माइनस प्लस, तो कौन सा आंसर चाहिए, माइनस वाला, तो फाइव बाई थ्री से टू, तो फाइनल इसका आंसर क्या आएगा, फाइव बाई थ्री से टू। मैं आशा करता हूं कि आपका आंसर भी क्वेश्चन नंबर सिक्स का यही आया होगा, है ना। चलेगा, है ना। सब आसान आसान सवाल है भाई, कोई इतने भारी सवाल नहीं है, जस्ट इनइक्वलिटी का यूज हो रहा है बस, और इससे ज्यादा कुछ नहीं यूज हो रहा है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन होता है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। फिफ्थ अब हम नहीं कराएंगे, कौन सा क्वेश्चन, फिफ्थ वाला जस्ट रीड कर रहा हूं और थोड़ी सी हिंट दे रहा हूं, है ना। तो फिफ्थ वाला पहले मैं रीड कर रहा हूं, तुरंत वीडियो पॉज करो और पूरी शिद्दत से क्वेश्चन नंबर फिफ्थ ट्राई करो, है ना। फिफ्थ क्या है क्वेश्चन आपका, one by three to the power x plus one by two minus two by x, है ना। माइनस क्या लिखा ये two by x is greater than one by root twenty seven, है ना, ठीक है। अगर ध्यान से देखेंगे तो कितना लिखा है, थ्री की power minus one is greater than x plus one by two minus two by x is greater than, ये कितना लिखा है, थ्री की पावर minus three by two, देखिएगा जरा, है ना, कितना लिखा है, थ्री की power minus three by two ना, root twenty seven, twenty seven मतलब कितना, थ्री की पावर टू, थ्री की पावर थ्री, है ना, स्क्वायर रूट का मतलब क्या होता है, वन बाई टू, है ना, तो थ्री की पावर थ्री और स्क्वायर रूट का मतलब क्या होता है, वन बाई टू, है ना, तो थ्री की पावर कितना आ गया, थ्री बाई टू, ऊपर जाके कितना आएगा, माइनस थ्री बाई टू, है ना। बस अब यहाँ से माइनस का ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया, तो थ्री की power minus x minus one by two और माइनस माइनस कितना आएगा, प्लस टू बाई एक्स इस ग्रेटर देन थ्री की power minus three by two. बस बेस कितना है, वन से बड़ा, तो डायरेक्टली कंपेयर हो जाएगा this term is greater than minus three by two और यहाँ से क्या आ जाएगा एक्स, है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में बताइएगा कि क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में, फिफ्थ का, है ना, आप मिनट भी वहाँ पर ऐड कर दीजिएगा कि इतने मिनट पे ये वाला क्वेश्चन था, फिफ्थ वाला क्वेश्चन, और उसका आंसर ये है करके। अगर आपका सही होगा तो मैं वहाँ पर आपको आंसर करेक्ट बता दूँगा, यस आपने सही किया है, ठीक है सर, और आपके आंसर को पिन कर दूँगा, है ना। चलेगा, थोड़ा तेजी से कर रहे हैं क्योंकि बहुत बिल्कुल झोला छाप सवाल कर रहे हैं, है ना। चलिए सिमिलरली क्वेश्चन नंबर है थर्ड, है ना, थर्ड तो काफी गरीब सवाल है। थर्ड का, सॉरी हाँ, थर्ड का भी आपको आंसर बताना है, बस जस्ट थर्ड पढ़ रहा हूं, यहां भी 0.5 है, यहां भी 0.5 है, और अच्छी बात है, बेस तो सेम है, कोई दिक्कत ही नहीं है। पावर कितनी है, four x square minus two x minus two है, और यहां पर पावर है टू एक्स माइनस थ्री, क्या है, four x square minus two x minus two है, और यहां पर थ्री एक्स माइनस थ्री है, है ना। बेस का बेस कैसा है, जीरो से वन ना, तो आप इसको कैसे सॉल्व करोगे वो आप आपके ऊपर है, ठीक है। इसका आंसर भी आप बताइएगा, है ना, क्वेश्चन नंबर थ्री का। एंड लास्ट, ठीक है, इसको हम थोड़ा कर देते हैं, है ना, ये आपके होमवर्क के लिए, ठीक है। लास्ट क्या है, क्वेश्चन है four to the power x plus one minus sixteen to the power x is less than two times of log eight to the base four, है ना। पूरी ईमानदारी से वीडियो पॉज करके इस क्वेश्चंस को ट्राई करिए, है ना, करिए ट्राई इसको। <coughs> सिक्सटीन टू द पावर एक्स लिखा ना ये। चलिए आई होप आपने ट्राई कर लिया होगा ना, ट्राई कर लिया होगा। देखो इसको ध्यान से देखते हैं, क्या लिखा, फोर की पावर एक्स इंटू फोर की पावर वन लिखा है क्या ये, है ना। बेस से में पावर एड हो जाएगी, है ना, तो पावर एड हो जाएगी तो भाई x plus one same step लिखिए। बचपन से पढ़ते आ रही है फोर की पावर एक्स का होल स्क्वायर लिखा है, है ना, इस लेस देन, है ना। इसको थोड़ा ध्यान से देख लेते हैं। लॉग एट मतलब टू की पावर थ्री और फोर मतलब टू की पावर टू, है ना। केवल इस लॉग को मैंने आपको फिर से लिख के बताया इतने टर्म्स को, है ना, ठीक है सर। यहां से थ्री आगे आ जाता है, मैं बता रहा है, है ना, और यहां से टू आगे आ जाएगा, है ना, ये वाला टू आगे आ गया, बेस में टू बचा, ये दोनों सेम है, कितना वैल्यू हो जाएगा वन, है ना। तो टू टाइम्स ऑफ इसका वैल्यू कितना आया, थ्री बाई टू, है ना।
कितना आएगा? थ्री बाई टू, क्योंकि three by two into one मतलब थ्री बाई टू, है ना। टू से टू गया, ठीक है। क्या करें बताओ, एक जैसा आ रहा है, फोर की पावर एक्स को पी सपोज कर लें, तो इसको पी सपोज किया तो पी इंटू फोर मतलब four p minus p square is less than three, है ना। सबको एक साइड ले आओ, तो पी स्क्वायर माइनस का इधर आ गया तो प्लस फोर पी इधर आ गया तो माइनस फोर पी, और थ्री तो इधर था ही, है ना। क्या बचा इधर? जीरो, क्योंकि दोनों टर्म्स इधर आ गई, है ना। बहुत नन्हे मुन्ने फैक्टर बनेंगे इसके, इसके फैक्टर बनेंगे p minus three into p minus one is greater than zero, है ना। तो पी की दो वैल्यू आएगी, थ्री और वन। बेबी कैट मेथड से प्लस माइनस प्लस, कैसा आंसर चाहिए? पॉजिटिव, तो क्या आएगा? P is less than one union p is greater than three, चलेगा, है ना। अरे पॉजिटिव चाहिए ना, मतलब पॉजिटिव कौन सा आंसर ये आएगा, मतलब पी की वैल्यू वन से छोटी और थ्री से बड़ी, है ना। चलेगा? यस सर, दौड़ेगा सर। हम्म। तो फाइनली हमें ये आंसर मिला ना। पी कौन था बताओ? फोर की पावर एक्स, तो क्या आंसर आएगा? फोर की power x is less than one union four की power x is greater than three, है ना। ठीक है, हमें किसकी वैल्यू चाहिए? एक्स की वैल्यू ना, एक्स की वैल्यू। तो इसको क्या लिखेंगे? फोर की power x is less than four की पावर जीरो। क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं? यस सर, है ना। यूनियन, है ना, इसको क्या लिख देंगे? दोनों साइड लॉग का बेस थ्री ले लिया ना, यहां भी लॉग बेस थ्री लिया, यहां भी लॉग बेस थ्री लिया, है ना। यहां पर कौन है? फोर की पावर एक्स, यहां पर थ्री है, ग्रेटर देन ही रहेगा क्योंकि बेस कैसा लिया आपने? वन से बड़ा, तो ग्रेटर है तो ग्रेटर रहेगा, साइन चेंज नहीं होगा, है ना। देखो बेस वन से बड़ा है तो डायरेक्टली कंपेयर कर देंगे तो फोर की power x is greater than three, वही स्टेप आ जाएगी। सर ऐसा बवाल क्यों किया? सॉरी बेस फोर लेंगे। सर बेस फोर क्यों लिया? क्योंकि आपको एक्स की वैल्यू चाहिए ना, तो यहां से तो डायरेक्टली कंपेयर कर देंगे तो कितना आंसर आ जाएगा? एक्स लेस देन जीरो आ जाएगा, यूनियन। यहां से कितना आंसर आ जाएगा बताओ? ये एक्स आगे आ जाएगा और ये वन हो जाएगा, तो एक्स इज ग्रेटर देन कितना आएगा? Log three to the base four, है ना। तो फाइनली आंसर क्या मिला इसको? अगर इसको इंटरवल के फॉर्म में लिखो तो इसको क्या लिखेंगे? माइनस इन्फिनिटी से जीरो, है ना, जीरो से छोटी वैल्यू, और इसको आंसर क्या लिखेंगे? Union log three to the base four से इन्फिनिटी, है ना। अरे x is greater than a का मतलब क्या होता था? ए से इन्फिनिटी, है ना। तो ए का काम कौन कर रहा है? ये वाला बालक कर रहा है, ठीक है। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर है। तो ऐसे आंसर भी आ सकते हैं। क्या किया मैं इसको बताऊं फिर से, है ना। वो जो क्वेश्चन था उसमें फोर की पावर एक्स को पी सपोज किया, एक हल्की सी क्वाड्रेटिक बनी, क्वाड्रेटिक इनइक्वालिटी को सॉल्व किया तो आंसर क्या आया? पी लेस देन वन, क्योंकि हमें पॉजिटिव लेना है तो पी लेस देन वन और पी की वैल्यू तीन से बड़ी। पी कौन था? फोर की power x less than one, four की power x greater than three, वही लिखा है।
अब इसको फोर की पावर एक्स और यहाँ पर वन को लिख सकते हैं फोर की पावर जीरो, है ना। पर थ्री को इन टर्म्स ऑफ फोर नहीं लिखा जा सकता है, पर वन को इन टर्म्स ऑफ फोर लिखा जा सकता है, पर यहाँ पर बेस सेम नहीं है, तो इसको, इसको बेस सेम बना दिए, पर यहाँ पर बेस सेम नहीं हो रहे थे। तो याद रखो, नोट बना के लिख लो कि जब भी बेस सेम नहीं हो तो फिर लॉग ले लेंगे। तो यहाँ पर हमें x चाहिए तो लॉग के बेस में फोर लिखा और यहाँ भी फोर लिखा, ताकि ये लॉग के बेस में फोर और लॉग के बेस में फोर, फोर की पावर x, फोर की यहाँ पर कितना है थ्री है, both side taking log to the base three, है ना। तो ये इनइक्वालिटी के साइन चेंज नहीं होगा क्योंकि बेस वन से बड़ा है। तो यहाँ से आगे कौन आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, ये दोनों सेम हो गए तो वन आ जाएगा, तो एक्स बचा और ये बचा, है ना, ये आंसर आ गया, ठीक है। तो ये हमारा कंप्लीट होता है log in terms of theory wise. हमारा LOGARITHM BASIC MATHS का चैप्टर नंबर थ्री कंप्लीट होता है। अब हमारे जो एक दो लेक्चर्स आएंगे वो हमारे होंगे टोटली प्रॉब्लम्स के ऊपर। हालांकि हमने लॉग की थ्योरी के साथ साथ भरपूर प्रॉब्लम किए हैं। अगर आप अब देखोगे लॉग की जितनी भी थ्योरी है, चाहे वो लॉग हो, चाहे वो बेस चेंजिंग थ्योरम हो, चाहे लॉग की प्रॉपर्टीज हो, चाहे लॉग इनइक्वलिटी हो, मैक्सिमम एक पेज की, मतलब इधर और इधर अगर आप पूरी नोट डाउन करेंगे तो एक पेज से ज्यादा की थ्योरी नहीं है। हमने भरपूर प्रॉब्लम्स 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 पे ही काम किया है। आगे भी एक दो आने वाले लेक्चर में हम प्रॉब्लम्स से काम करेंगे, पर वो बहुत अच्छे प्रॉब्लम्स होंगे। अब मैं हाथ नहीं रोकूंगा मेरे, बहुत बार मैं यहाँ पर क्वेश्चन लिखने से पहले सोच लेता हूँ कि टफ तो नहीं हो गया ज़्यादा, क्योंकि हमारी स्टार्टिंग है, हम बेसिक, बिल्कुल बेसिक हमारा अच्छे स्ट्रांग होना चाहिए। कल मैं हाथ नहीं रोकूंगा, कल मैं अच्छे अच्छे प्रॉब्लम्स करूंगा, उनको भी आपको स्टार्टिंग से अच्छे से ट्राई करना है, नहीं आया तो फिर वीडियो सोल्यूशन देखना है। कल आपको प्रॉब्लम सही देख तभी देख करना है, मतलब अगले लेक्चर्स आपको तभी देखना है जब आपने पूरे मेरे दस लेक्चर्स अच्छे से फॉलो किए हैं, मतलब अभी तक जो हमने लॉग पूरा पढ़ा है पूरा अच्छे से फॉलो किया, तभी आपको समझ में आएंगे, ठीक है। बाकी तो ठीक है सर, मिलते हैं क्लास में, थैंक यू।